नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। सो आज की इस वीडियो में अपन DUET MS Entrance 2017 के pde के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जैसे कि आपको पता लग गया होगा कि डीयूईटी का जो एप्लीकेशन फॉर्म का जो एग्जाम डेट है वो इंक्रीज हो गया है, यानी कि डीयूईटी वाले चाह रहे हैं कि आप लोग तैयारी बढ़िया से करो, आप अच्छे से एडमिशन लो। तो अब तो यार पढ़ लो आप सब लोग, अभी तो टाइम आ गया है कि आपको पढ़ना चाहिए। लगभग एक महीने का टाइम आपको मिला है, या थोड़ा बहुत ऐसे मान सकते हैं कि आपको एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है, तो इसको यूटिलाइज करो, बढ़िया से पढ़ो। और आप सब लोगों का अगर सपोर्ट अच्छा रहा तो मैं आपको एक संडे को एक ऐसी स्ट्रेटजी आपको बता दूंगा कि आपको वो डेफिनेटली हेल्प करेगी एग्जाम में, और आपका कॉन्फिडेंस भी अच्छा होगा, आपको सेल्फ स्टडी करने में फ़ायदा भी मिलेगा। तो इसके लिए आपका जितना सपोर्ट अच्छा रहेगा उतना जल्दी आपको वीडियो मिल जाएगा और आपका रिस्पॉन्स देख के मैं उसको बना दूंगा। तो अपन आज इसकी इस वीडियो में 2017 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो सोल्व करेंगे। जो एक तो लाग्रांजियन मेथड पे बेस्ड क्वेश्चन है, एक सेकंड ऑर्डर pde का जो क्लासिफिकेशन होता है, जो आपको पता ही है, अब तो आप ये, ये वाला क्वेश्चन तो अब आप कर ही दोगे एग्जाम में, इतना तो मुझे लगता है ये वाला क्वेश्चन तो आप छोड़ने वाले नहीं हो, क्योंकि वो बार बार एक चीज़ पूछते हैं कि pde पैराबोलिक होगी, pde हाइपरबोलिक होगी, pde इलिप्टिक होगी, यानी कि आपको चेक क्या करना है, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। अगर ये क्वेश्चन आप नहीं कर पा रहे हैं तो आपका वीडियो देखने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन तो आपसे हो जाना चाहिए। क्योंकि आप देखेंगे कंटिन्यूसली मैं 2017 से लेके 2021 तक के Paper Solution डाल चुका हूँ, 2016, 2015 के और डाल दूंगा। तो आप ये देखेंगे pde के इतने सारे क्वेश्चंस करने के बाद आपको ये तो आइडिया लग जाना चाहिए कि pde में क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा। जैसे आपने लास्ट 2018 का देखा था तो सिर्फ मेंबरशिप के लिए अवेलेबल था, ये सबके लिए रहेगा। तो उससे आपको आइडिया लग जाना चाहिए कि लास्ट के 5 साल में 5 बार में ये क्वेश्चन तो हर बार पूछा जा रहा है, तो यानी कि ये तो पक्का हो गया। अब भले आपने पहले pde पढ़ी है या नहीं पढ़ी है, मैटर नहीं कर रहा, इसी को तो एग्जाम ओरिएंटेड मटेरियल बोलते हैं। आपने pde पढ़ी है नहीं पढ़ी है नहीं पता, पर आप एक क्वेश्चन इसको नहीं छोड़ेंगे, ये पक्का कर देंगे। तो ऐसे ही आप हर सब्जेक्ट में ऐसे बना लें कि आपको तो सिर्फ 20 क्वेश्चन तो फिक्स करने हैं, 50 में से 20 करने हैं, अपना काम डन हो जाएगा। तो इसमें टोटल 2 ही क्वेश्चन पूछे गए थे, यही ऐसा साल था जिसमें सबसे कम pde से क्वेश्चन पूछे गए थे, 2 ही पूछे गए थे, बाकी 4 से 5 या 4 से 6 क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। और आपको कोई भी डाउट रहता है, कोई भी चीज़ पूछनी है, कुछ भी हो, तो इसके लिए आप टेलीग्राम के सर्च बार में Exponential Mathematics सर्च कर सकते हैं, या at the rate exponential mathematics 2531 search करेंगे तो आप अपना जो डिस्कशन ग्रुप है उसमें पहुंच जाएंगे। अब ये जो दोनों क्वेश्चन है इनको अपन सिंपल तरीके से बढ़िया से देख लेते हैं आराम से। तो पहला क्वेश्चन देखो भाई, if the partial differential equation x minus two का whole square del two u upon del x square minus y minus three का whole square del two u upon del y square plus two x del u by del x plus y del u by del y बराबर यू दे रखा है, इज पैराबोलिक। ये आपको पहले बता दे रहा है कि pde कैसी है, पैराबोलिक। इसने पहले बोल दिया कि भैया पैराबोलिक है। इन द रीजन एस, और जहां पे पैराबोलिक है उसको ये क्या बोल रहा है, एस बोल रहा है, subset of R two but not in R two minus S, इसका मतलब माइनस होता है, देन एस। यानी कि आपको ये बोला कि pde जिस भी रीजन में पैराबोलिक है उसको ये एस बोल रहा है, और उसका कॉम्प्लीमेंट आर टू माइनस एस में pde नहीं है जो पैराबोलिक, तो आपको एस बताना है, यानी कि कौन से रीजन में ये pde कैसी है, पैराबोलिक, आपको वो रीजन फाइंड आउट करना है। तो पहली बात अपना तो सीधा सा फंडा कंपेयर करो, ए यू एक्स एक्स यानी कि del two u upon del x square plus b u x y यानी कि del two u x del y plus c into u y y plus d into u x plus e into u y plus f into u बराबर जीरो। इसमें आप कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करेंगे तो अपने को पता चल रहा है इस इक्वेशन से कि ए की वैल्यू तो कितनी आ रही है, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर आ रहा है, बी की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है, सी की वैल्यू कितनी आ रही है, minus of y minus three का होल स्क्वायर। बस बाकी डी ई एफ से अपने को मतलब नहीं है। अब अपने को क्या चेक करना है, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी चेक करना है। तो अब आप बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी चेक करेंगे, कर लो चेक भाई, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, तो बी की वैल्यू तो जीरो है, माइनस का फोर इंटू ए की वैल्यू कितनी है, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, सी की वैल्यू है माइनस का ऑफ वाई माइनस थ्री का होल स्क्वायर, तो ये माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, four into x minus two का whole square into y minus three का होल स्क्वायर आ गया। यानी कि b square minus four a c की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई, four into x minus two का whole square into y minus three का होल स्क्वायर। अब क्या है, गिवन पी डी कैसी है, गिवन पी डी जो दे रखी है अपने को वो कैसी है, पैराबोलिक है। पैराबोलिक है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये जो बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी क्या आएगा, जीरो आएगा। This implies b square minus का four a c equals to zero, it means four into x minus two का whole square into y minus three का होल स्क्वायर इक्वल्स टू क्या आएगा, zero. This implies x equals to two और x y equal to three. तो या तो एक्स इक्वल टू दो हो जाए या वाई इक्वल टू थ्री, दोनों में से कोई भी एक हो जाए तो अपना काम डन। दोनों होते तभी चलेगा, पर कोई भी एक हो जाए तभी अपन बोल सकते हैं कि ये क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। इसका मतलब जो सेट जहाँ पे पीडी पैराबोलिक है उसको ये एस बोल रहे हैं, वो एस कैसा हो जाएगा, वो सारे x y such that x equals to two और वाई इक्वल टू थ्री। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो गिवन पीडी कैसी बन जाएगी, अपनी पैराबोलिक बन जाएगी। तो ऐसा जिस भी ऑप्शन में लिखा है वही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो एस वो सारा set x y belongs to R two such that x equal to two और वाई इक्वल टू थ्री, तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन क्या है, DUET के एग्जाम में पीडी के पेपर में ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है कि पीडी पैराबोलिक, हाइपरबोलिक, इलिप्टिक, तीन ही चीज है, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। चेक क्या करना है, बी स्क्वायर माइनस का four A C, A B C पता कैसे करेंगे, इस इक्वेशन को याद कर लो, दिमाग में घुसा लो कि एक्स एक्स का कोएफिशिएंट ए होता है, एक्स वाई वाला बी होता है, वाई वाई वाला सी होता है, और यहाँ से ए बी सी की वैल्यू निकालो और बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी चेक करो। ग्रेटर देन जीरो तो हाइपरबोलिक, इक्वल टू जीरो तो पैराबोलिक, लेस देन जीरो तो इलिप्टिक। तो सिंपल सा काम था, आपने सिंपल तरीके से देखा और ए ऑप्शन आपने टिक मार्क कर दिया। अब बाकी को चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ी आपको, और होंगे भी नहीं। देखो y equal to three, x equal to two, क्योंकि ये भी इंक्लूड है, ये भी इंक्लूड है और ये भी इंक्लूड है, पर करेक्ट तो ये है, कोई दोनों में से कोई भी एक हो वो हो जाएगा, पर अपना परफेक्ट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। सो आई होप आपको आइडिया लग गया होगा कि ए ऑप्शन कैसे आया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि बहुत ही सिंपल तरीके से पूछा गया। ऐसा क्वेश्चन दो तीन बार पहले सोल्व कर चुके हैं। ये कोसी ऑयल, जिसको मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि क्वासी लीनियर पीडी थी और उसको अपन लाग्रांजेज मेथड से सोल्व करते हैं। कैसे करते हैं कि let u x y be the solution of the Cauchy problem, x square del u by del x minus का y square del u by del y equal to zero, और यू है वो ई की पावर एक्स हो जाता है as y tends to infinity. तो आपने पीडी का रूप पढ़ा होगा कि p x y z P x y P plus Q x y Q equals to R x y z. ये भी एक्स वाई जेड का फंक्शन होता है और ये भी एक्स वाई जेड का फंक्शन होता है। ऐसा अगर लिखा होता है तो अपन इसकी क्या लिखते हैं, ऑयलर लाग्रांज इक्वेशन लिख लेते हैं। वो कैसे लिखते हैं लाग्रांज इक्वेशन, अपन लिखते हैं d x upon P equals to d y upon Q equals to d z upon R, ऐसा लिखते हैं। और इसको अपन सिंप्लीफाई सोल्व कर देते हैं और एक फंक्शन निकालते हैं u equal to c one और एक निकालते हैं u equal to c two, फिर अपन बोलते हैं c two equals to five c one, और इसकी मदद से ये जो आर्बिट्रेरी फंक्शन है फाइव, इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, वापस पुट कर देते हैं और अपने पास u आ जाता है। कहने का मतलब अगर इस प्रकार का कहीं भी दिख जाए तो d x upon P, d y upon Q, d z upon R ये लिख दो, इन तीनों को सोल्व कर लो, u बराबर सी वन बोल दो क्योंकि दो दो के दो पेयर बन सकते हैं, दो तो दो कॉन्स्टेंट आ जाएंगे, u बराबर सी वन, u बराबर सी टू, और c two equal to five c one कर देते हैं या सी वन इक्वल टू अपन फाइव सी टू कर देते हैं, और यहाँ से जो आर्बिट्रेरी फंक्शन फाइव है, ये आर्बिट्रेरी फंक्शन होता है, इसको एलिमिनेट कर देते हैं और अपना आंसर आ जाता है। तो अब देखो इससे कंपेयर करो इसको, x square del two del u upon del x minus का y square del u upon del y is equal to zero दे रखा है। इससे अगर अपन कंपेयर करें कि p into P x y z into P plus Q x y z into Q equal to R x y z से अगर अपन कंपेयर करें तो यहाँ से जो कैपिटल पी इसकी वैल्यू तो आ जाएगी एक्स स्क्वायर, कैपिटल क्यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस का वाई स्क्वायर, आर की वैल्यू जीरो। अब अपन वही लाग्रांजियन इक्वेशन लिखेंगे तो क्या डी एक्स अपॉन पी यानी कि x square equals to d y upon Q यानी कि माइनस का y square equals to d u upon zero. यहाँ पे यू दे रखा है ना, हाँ, तो you equal to zero. अब अगर आप यहाँ से सिंपली देखें, इसके साथ कोई सा भी ले लें, भले आप ये दोनों ले लें या ये दोनों ले, क्या लिखेंगे अपन, अपन ये बनेगा डी यू बराबर जीरो, यानी कि यू बराबर क्या आ जाएगा, दोनों तरफ सी वन आ जाएगा, दोनों तरफ इंटीग्रेशन करेंगे तो यू बराबर सी वन। अब इन दो पेयर को ले लोगे, इन दो को लोगे, इन दो को लेंगे तो क्या बनेगा, d x upon x square equals to d y upon minus का वाई स्क्वायर, दोनों तरफ इंटीग्रेशन करेंगे, इसको इधर ले आएंगे तो क्या बन जाएगा ये one upon x plus one upon y equal to c two. तो यानी एक तो ये आ गया one upon x plus one upon y equal to c two और एक you equal to c one. अब वही लगा दो, सी वन बराबर फाइव सी टू, सी वन बराबर फाइव सी टू करेंगे तो अपने क्या बन जाएगा, सी वन की वैल्यू कितनी है यू और सी टू की value one upon x plus one upon y, यानी कि अपने पास आ गया यू बराबर phi of one upon x plus one upon y. और अपने को गिवन क्या है कि यू जा रहा है ई की पावर एक्स को, कब, जब वाई जा रहा है किसको, इन्फिनिटी को। जब वाई इन्फिनिटी को जा रहा है तो वन अपॉन वाई किसको चला जाएगा, जीरो को, तो ये वाली टर्म तो चली जाएगी जीरो को और यू किसको चला जाएगा, ई की पावर एक्स को। तो यानी मैं ऐसा बोल सकता हूँ क्या, ई की power x equals to phi of वन अपॉन एक्स, यानी कि फाइव एक ऐसा फंक्शन है जो वन अपॉन एक्स को ई की पावर एक्स पे ले जाता है। आप क्या करो, वन अपॉन एक्स को टी मान लो, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, वन अपॉन टी आ जाएगा। जैसे एक्स बराबर वन अपॉन टी बनेंगे तो क्या बनेगा, ई की power one upon t which is equals to phi t. यानी कि फाइव क्या करता है, फाइव के अंदर जो भी वैल्यू पुट करते हो उसका वो one upon e to the power exponential कर देता है, यानी कि ई की पावर वन अपॉन टी आ जाएगा। तो अब अपने पास क्या था, अपने पास था u बराबर phi of one upon x plus one upon y. तो ये फाइव क्या करता है, जो भी इसके अंदर पुट करते हो उसका वन अपॉन ई की पावर वन अपॉन कर देता है, यानी कि u बराबर क्या कर दो, जो भी इसके अंदर रखते हो उसका e की पावर वन अपॉन कर देता है। वन अपॉन क्या आ जाएगा, one upon x plus one upon y. और u किसका फंक्शन हो गया, एक्स वाई का हो गया ना, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, u of x comma y, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, e की power one upon one upon x plus one upon y. अब ये इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। अगर आपको क्वेश्चन पूछता कि यू एक्स वाई बताओ तो आप यू एक्स वाई ये लिख सकते थे, पर आपने वो क्या पूछा है, यू वन कॉमा वन, तो यू वन कॉमा वन कैसे निकालेंगे, यू एक्स वाई की वैल्यू कितनी है अपनी, यू एक्स वाई की वैल्यू आ गई e to the power one upon one upon x plus one upon y. अब क्या करो आप, एक्स की जगह भी वन, वाई की जगह भी वन, तो ये क्या बन जाएगा, u one comma one which is equals to e to the power one upon one by one plus one by one. तो ये भी वन, ये भी वन, टू, यानी कि ई की पावर वन बाई टू आ जाएगा। तो यू जो यू वन वन है इसकी वैल्यू आ जाएगी ई की पावर वन बाई टू, तो रूट ई जिसको अपन बोल सकते हैं उसका आंसर हो जाएगा। तो ई की टर्म में इसका एक ही ऑप्शन था, तो ये मिसप्रिंट था, तो इसका आंसर क्या आएगा, डी वाला ऑप्शन आ जाएगा। अब मिसप्रिंट था क्या था वो तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन होता तो सबके लिए बोनस हो जाएगा, जो भी प्रॉब्लम होगी इसमें। पर अपने को कॉन्सेप्ट क्या था, कॉन्सेप्ट यही था कि जैसे ही इस प्रकार की इक्वेशन दिखे आपको P X Y Z P Q X Y Z Q, तो आप क्या करें, लाग्रांज इक्वेशन लिख लें, D x upon P, D Y upon Q, D D U upon R, और इसमें से दो दो को लेकर सोल्व करें। एक को आएगा यू बराबर सी वन, या जो भी अपने पास सी वन आ जाएगा, सी टू आ जाएगा, और सी वन बराबर फाइव सी टू कर लो। फिर गिवन कंडीशन जो भी होती है उसकी मदद से अपन आर्बिट्रेरी फंक्शन फाइव को एलिमिनेट कर देते हैं, जैसे कि अपन यहाँ पे कर दिया कि यू जब ई की पावर एक्स को जा रहा है तो वाई इन्फिनिटी को जा रहा है, तो यहाँ से अपने पास मिल गया कि ई की power x equal to phi one upon x, या फाइव है वो जिस जो भी इसके वैल्यू अंदर पुट करते हो उसको ई की पावर वन अपॉन कर देता है, तो यू एक्स वाई को क्या कर देगा ये one upon one upon x plus one upon y. यहाँ से अपन ने यू वन कॉमा वन देख लिया और इसका आंसर निकाल लिया ई की पावर वन बाई टू, तो इसका ऑप्शन क्या होगा डी। तो 2017 में pde से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन विद एक्सप्लेनेशन समझ आए होंगे। अगर फिर भी कोई आपको डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, जैसा भी आपका रिस्पॉन्स रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आपको संडे तक डीयू की एक बेस्ट स्ट्रेटजी मिल जाएगी। सो आई थिंक ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। So thank you.